मेरी कोशिश ये रहती है कि कुछ ऐसे टॉपिक हैं कि जैसे Media से जुड़ा हुआ मामला है, और चूंकि हम यूट्यूबर भी Media कम्युनिटी का ही एक हिस्सा हैं, और आप जितने भी इस समय आप पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं जो यूट्यूब का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनमें ज़्यादातर पूर्व पत्रकार हैं जो बड़े अखबारों में रहे हैं, बड़े चैनल्स में रहे हैं, चैनल्स के एडिटर हैं, इस लेवल के लोग हैं। तो क्या होता है कि इन सब लोगों के जो व्यवसायिक हित है एक ही होते हैं। आज कोई किसी चैनल पर एंकर है, कल किसी दूसरे पर एंकरिंग करेगा, कोई आज किसी चैनल पे बैठा हुआ है, कल किसी और पे बैठेगा। तो क्या होता है कि ये सब लोग इस इस फील्ड को छोड़ देते हैं, इसको एक क्या कहते हैं कि थोड़ा सा एक लिबर्टी दे देते हैं कि यार चलो ठीक है, हम तुम पे कुछ नहीं बोलेंगे, तुम हमारे ऊपर मत बोलना। ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से हमारे देश में अब तक ये होता रहा है कि पॉलिटिकल लोग कि साहब आप हमें अरेस्ट मत करना, हम आपको अरेस्ट नहीं करेंगे, जो एक पूरा क्या कहना है कि एक इकोसिस्टम बन गया था कि आप हमें कुछ मत करना, हमारी सरकार आएगी तो हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। तो उसी तरीके से Media में भी है। अब Rajat Sharma जी का जो ये चैनल है India TV, आपको मैं थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड बताऊं कि लगभग ये बाईस बाईस साल इक्कीस साल पहले ये शुरू हुआ था, और इसके जो पार्टनर थी Maneka Gandhi भी हुआ करती थी इसमें कभी Rajat Sharma जी के साथ। जब इसके लॉन्चिंग के आप गूगल करेंगे, इसके जो लॉन्चिंग हुई थी India TV की, तो इसमें जब उसके पोस्टर्स आए थे तो उसमें Maneka Gandhi के बड़े बड़े पोस्टर्स यूज किए गए थे, ऐसे पीठ से पीठ लगाए हुए Rajat Sharma, Maneka Gandhi और एक तीसरे और थे, पता नहीं कौन थे, योगेंद्र यादव कौन थे मुझे पता नहीं। तो तीन लोगों ने मिलकर ये बनाया था चैनल। वो कहते हैं कि उस, उस समय कहते हैं कि Maneka Gandhi ने भी इसको प्रमोट किया था, अपना पैसा वैसा इसमें लगाया था। तो Rajat Sharma जी के बारे में सब जानते ही हैं कि एबीवीपी से जुड़े रहे हैं, आरएसएस की बैकग्राउंड से आते हैं। अरुण जेटली जो इनके पत्रकार, ओ सॉरी नेता रहे हमारे देश के, जाने माने वित्त मंत्री भी रहे हैं मोदी सरकार में पहले वाली में, वो इनके बैचमेट रहे हैं। हालांकि रजत जी की उम्र नहीं बढ़ रही है पिछले 25 साल से, अरुण जेटली के तो बाल वाल उड़ गए थे, उम्र हो गई थी, बेचारे बीमार हो गए थे, लेकिन Rajat Sharma जी अपेक्षाकृत फिट रहते हैं। तो Rajat Sharma जी का, और जब तक अरुण जेटली जिंदा रहे उनकी BJP में बड़ी अच्छी घुसपैठ थी, चाहे BJP सरकार में रही हो या ना रही हो। जब सरकार में नहीं थी, जब वाजपेयी जी की सरकार चली गई थी और 10 साल यूपीए की सरकार रही, उस समय भी अरुण जेटली ने फाइनेंशियली हर हिसाब से Rajat Sharma जी की खूब सहायता की। लोग ये कहा करते थे कि ये तो BJP वालों का अपना चैनल है, क्योंकि जो लोग विपक्ष में होते हैं, विपक्ष में जो लोग होते हैं वो लोग कोशिश करते हैं कि हम Media में बने रहें। अगर Media में आप बने नहीं रहेंगे तो फिर लोग आपको भूल जाते हैं। तो उस समय BJP के तमाम नेता रविशंकर प्रसाद, इवन आडवाणी जी, Narendra Modi जब चीफ चीफ मिनिस्टर थे गुजरात के, और सब लोग, ये सब लोग जो है जेटली साहब, ये सब लोग उनके आपकी अदालत वाले प्रोग्राम में फीचर होते रहते थे। लेकिन जब अरुण जेटली फाइनेंस मिनिस्टर बने तो उस समय Rajat Sharma Rajat Sharma जी की कुछ इस तरह की इच्छाएं थी कि शायद आउट ऑफ द वे जाके सरकार मेरी सहायता करेगी, मेरे चैनल को सपोर्ट करेगी, प्रमोट करेगी। और TV चैनल्स और जो Media हाउस होते हैं, प्रिंट Media की भी अगर मैं बात करूँ तो इसमें होता यह है कि ये सब लोग कोशिश ये करते हैं कि हमें विज्ञापन मिले सरकारी, वो सबसे बड़ा सोर्स ऑफ इनकम होता है किसी भी Media हाउस का, चाहे वो प्रिंट Media है, चाहे इलेक्ट्रॉनिक है, डिजिटल Media है। तो Rajat Sharma जी ने अक्सर, हो सकता है कि मैं नहीं कहता कि उन्होंने ऐसा कहा होगा, लेकिन जेटली साहब से भी कहा होगा भाई आप फाइनेंस मिनिस्टर है, मेरी कुछ सहायता करो, की भी होगी उन्होंने। और बहुत ही दोस्ताना ताल्लुकात हमेशा रहे दोनों के। इस तरह की कोई, जब तक जेटली साहब जिंदा रहे तब तक ऐसी कोई बात सामने नहीं आई कि जेटली साहब से उनकी कोई अनबन हुई हो। अरुण जेटली ने उन्हें क्रिकेट में प्रमोट कर दिया। डीडीसीए जो थी, दिल्ली डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन, जो एक बहुत बड़ी महत्वपूर्ण बॉडी है India में क्रिकेट की, दिल्ली की जो क्रिकेट को चलाती है, उसके चेयरमैन बन गए थे अरुण जेटली जी के जीते जी Rajat Sharma. जबकि Rajat Sharma का ना क्रिकेट से कोई मतलब है, वो कभी बल्ला भी हाथ में नहीं पकड़ा उन्होंने, लेकिन जेटली साहब का जलवा था, दिल्ली की क्रिकेट में उनका दखल था, तो उन्होंने इनको चेयरमैन बनवा दिया। चेयरमैन बन जाने के बाद Rajat Sharma जी ने जो है वो सोचा कि मैं तो, मेरे पास बड़ी पोस्ट आ गई है, तो इन्होंने दिल्ली में जो क्रिकेटर्स हैं, वीरेंद्र सहवाग हैं, गौतम गंभीर हैं, सुरेश रैना हैं, इन सब लोगों से मिलना जुलना रहा, विराट कोहली, इन सब लोगों से इनका। लेकिन गौतम गंभीर से इनका पंगा हो गया एक बार। गौतम गंभीर से ये पंगा हो गया कि जब Rajat Sharma चेयरमैन बने यहाँ के डीडीसीए के, तो उस समय क्या हुआ कि गौतम गंभीर रणजी ट्रॉफी टीम के कैप्टन हुआ करते थे दिल्ली की। तो गौतम गंभीर अपनी टीम मीटिंग कर रहे थे फिरोज शाह कोटला के ग्राउंड में, ड्रेसिंग रूम में अपने। तो Rajat Sharma जी ने सोचा कि यार मैं तो चेयरमैन हूँ डीडीसीए का, मुझे तो कोई माइकल लाल रोक नहीं सकता यहाँ पे। तो वो टीम मीटिंग चल रही थी, तो वो ड्रेसिंग रूम में घुस गए।
रजत जी। अब जब रजत जी ड्रेसिंग रूम में घुस गए तो गौतम गंभीर ने कहा कि बाहर जाइए आप, यहाँ टीम मीटिंग हो रही है, मैं आपसे बाद में बात करूँगा। गौतम गंभीर बड़ा मूडी आदमी है, दिल्ली में ये बहुत पॉपुलर है गौतम गंभीर के वाले में भी आपने देखा होगा कि आईपीएल के एक मैच में विराट कोहली से भी झगड़ा हो गया था गंभीर का। तो वो जब कुछ एक, एक टेम्परामेंट होता है हर क्रिकेटर का, ऑन फील्ड जो उसका टेम्परामेंट होता है वो हमेशा बरकरार रहता है, बाहर वो चाहे किसी तरह से भी बिहेव करे। और गौतम गंभीर arvind kejriwal के जबरदस्त क्रिटिसाइजर है, बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करते हैं उनको, शुरू से आलोचक कर, आलोचना करते रहे। जब गौतम गंभीर एमपी भी नहीं बने थे उस समय भी गौतम गंभीर ये कहा करते थे कि मफलर मैन कहाँ गया जो दिल्ली को बदलने आया था, इस तरह के ट्वीट किया करते थे। अब तो खैर वो सांसद बन गए दिल्ली से। तो इसमें क्या हुआ कि पिछले कुछ साल में जब जेटली जी बीमार रहे और अंतिम समय में जब नोटबंदी की गई, तो नोटबंदी के समय मैं आपको जो ये बातें बता रहा हूं ये शायद किसी ने डिस्कस नहीं की होंगी, ये बिल्कुल एक्सक्लूसिव बातें हैं। ये मैं अपने चैनल पे अलग-अलग पार्ट में बता चुका हूं, आपके में मैं शॉर्ट में बता रहा हूं सारी चीजें, जिससे लोग समझ जाएं कि चीजें कैसे बदलती हैं। तो उस समय क्या हुआ कि अरुण जेटली जी ने नोटबंदी की, देश में नोटबंदी हुई और Rajat Sharma जी ने नोटबंदी के खिलाफ जबरदस्त कैंपेन चलाया। India TV ने दिल्ली में कनॉट प्लेस में सब जगह जो एटीएम थे उनकी सुबह ही सुबह लोगों की बाइट लेना, सरकार को गालियां देना कि ये बहुत गलत किया है, नोटबंदी से तो बर्बाद हो गए सब लोग, हमारा क्या होगा, हम पैसा कैसे बदलेंगे, कैसे वापस जमा करें, लाइनों में लगे हुए हैं। तो डेली एक उन्होंने एक तरह की ड्रिल चलाई। अब मुझे पता नहीं कि शायद Rajat Sharma जी के पास भी कुछ पैसा होगा जिसे वो ब्लैक से व्हाइट करना चाहते होंगे, तो उन्होंने सोचा होगा यार मेरा दोस्त है मुझे तो बता देता कि मैं नोटबंदी करने वाला हूं। अब उन्हें क्या पता कि अरुण जेटली को खुद हवा नहीं हुई, ये मोदी जी ने डिसीजन लिया था, किसी को भी नहीं पता था इस बारे में कि नोटबंदी होने जा रही है। ऐसे ही मोदी जी ने शाम को अनाउंसमेंट किया LIVE TV पे और नोटबंदी हो गई फ्राइडे में, सैटरडे संडे बंद था, दो दिन का समय दिया बैंकों को, सोमवार से लोग बैंक में नोट जमा करने लगे। तो बहुत नाराजगी हुई, उन्होंने बहुत जबरदस्त कैंपेन चलाया, तीन चार पांच दिन तक, लगभग एक सप्ताह तक India TV नोटबंदी के खिलाफ चलाता रहा। अरुण जेटली जी ने इनको फोन किया, कहा कि भाई ऐसा मत करो। अरुण जेटली सुबह गाड़ी लेके घूमे एक दिन दिल्ली के, नई दिल्ली के जो एटीएम वगैरह है वहां लोगों पे उन्होंने स्थिति देखी। उन्होंने कहा ठीक है, दस पांच लोग हर जगह खड़े हुए थे लाइन में, सामान्य दिनों में एक दो दिन एक दो लोग रहते हैं, लेकिन चूंकि चीजें बदल रही थी तो लोगों में एक तो ये भी होता है कि नोट मैं कल ही बदल लूं, कोई परसों भी बदल सकता है, दो दिन भी बदल सकता है, लेकिन एक अर्जेंसी होती है कि यार तुरंत बदल लूं मैं, कभी सरकार इसमें पीछे हट जाए। तो एक वो प्रवृत्ति थी। तो उन्होंने Rajat Sharma जी को फोन किया। ये बात अरुण जेटली ने खुद अपने एक इंटरव्यू में बताई थी, मुझे कहां से पता लगी, उन्होंने खुद ही बताई। उन्होंने कहा कि मैंने एक पत्रकार मित्र से अपने कहा कि यार ये क्या दिखा रहे हो, नाम नहीं लिया उन्होंने Rajat Sharma का, तो जाहिर सी बात है उनके दोस्त तो Rajat Sharma थे और किसी से कह सकते थे वो।
तो उन्होंने Rajat Sharma से ही कहा कि यार ऐसा मत करो। फिर उसके बाद खैर थोड़ी सी चीजें मेल्ट डाउन हुई, डाउन हुआ मामला। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि अरुण जेटली के निधन के बाद BJP से और Rajat Sharma के जो बीच में कड़ियां थी वो खत्म हो गई, दूरियां हो गई। और इस बीच पिछले वो जो दूरियां बनी बीच में, उसमें फायदा उठाया arvind kejriwal ने। आज arvind kejriwal इनके सबसे करीबी हैं Rajat Sharma जी के। arvind kejriwal, आप, अ, Rajat Sharma के बारे में मैंने जो वीडियो बनाए हैं या जो देखे उसमें आप कमेंट में नीचे कभी पढ़िएगा तो सब लोग पहले से कहते हैं कि ये आम आदमी पार्टी का प्रवक्ता बन चुका है। इवन खबरों में arvind kejriwal को हाईलाइट करना, arvind kejriwal की जो एलजी से ज-, ल-, लड़ाई झगड़ा चलता रहता है दिल्ली में, उसमें arvind kejriwal और आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करना, ये Rajat Sharma जो महीन चीजें कहते हैं जिसे लोग समझ नहीं पाते, उन चीजों को इन्होंने करना शुरू किया लगभग पिछले एक साल से। और दिल्ली में निश्चित रूप से सपोर्ट मिल ही रहा है arvind kejriwal का, विज्ञापन वगैरह उससे भी सपोर्ट मिलेगा, आने वाले समय में जब चुनाव आएंगे लोकसभा के तब भी मिलेगा। चर्चा दिल्ली में यह है कि यहाँ पे Congress का और आम आदमी पार्टी का टाई अप होगा, चार पांच सीटों पे, तीन या चार सीटों पे Congress लड़ेगी, तीन या चार सीटों पे ये आम आदमी पार्टी लड़ेगी। तो इनका जो, अब मैं आता हूं मेन survey पे, दस मिनट में जो मैंने आपको बताई, बाकी चीजें दो मिनट में आप समझ जाएंगे मैंने ये क्यों बताई है। मैंने आपको ये बताया कि ये जो जिसे कहते हैं ना एक छद्म रूप से, एक छिपे हुए तरीके से, जिस तरीके से अरविंद, इन्होंने Rajat Sharma ने अपना पाला बदला है, मैं उस चीज को एक्सपोज करना चाहता हूं। इसमें BJP वालों की भी आंखें खुलनी चाहिए जो ये सोचते हैं कि Rajat Sharma हमारे अपने आदमी हैं। वो अपने आदमी नहीं है, वो शाहरुख खान के बहुत बड़े फैन हैं और शाहरुख खान के बिल्कुल पक्के यार हैं Rajat Sharma. सुधीर चौधरी जिनको लोग सोचते हैं कि वो प्रो मोदी हैं, वो शाहरुख खान की जब जवान देखकर आते हैं फिल्म तो उस पर अपना यूट्यूब चैनल पर अपना वीडियो बनाते हैं और उसकी रिव्यू में कहते हैं कि ये फिल्म सबको देखनी चाहिए, देशभक्ति से भरी हुई फिल्म है। आप देख लीजिएगा, सुधीर चौधरी के यूट्यूब चैनल पर पड़ा हुआ है वो वीडियो। तो ये सब लोग छिपे हुए लोग हैं और समय के साथ साथ ये गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। And Rajat Sharma is one of them. और जो India TV ने survey दिखाया है अभी पिछले दो दिन में, दो पार्ट में दिखाया, लगभग ढाई सौ पौने तीन सौ सीटों का एक दिन दिखाया और फ्राइडे में सैटरडे में दो दिन दिखाया गया है। और उसमें वैसे तो सरकार दिखाया गया है कि 2024 में या आज के समय में अगर चुनाव होते हैं तो उस समय सरकार बनेगी एनडीए की, लेकिन BJP की सीटें 280 के आसपास इसमें दिखाई गई हैं। सबसे चौंकाने वाली बात, जो इनके मित्र हैं arvind kejriwal, उन्हें 10 लोकसभा सीटें दी हैं Rajat Sharma जी ने, जिनका अभी एक सांसद है वो भी अभी जालंधर के उपचुनाव में जीत के आया। तो अगर 10 सीटें इन्होंने arvind kejriwal को दी है, इसका मतलब यह है कि पंजाब में क्लीन स्वीप करेंगे ये और दिल्ली में क्लीन स्वीप करेंगे।
आम आदमी पार्टी और Congress वाले। तेरह सीटें हैं पंजाब में। पंजाब में तेरह की तेरह सीटें जो है वो आईएनडीआई को दी गई हैं, मतलब Congress और आम आदमी पार्टी को दी गई हैं। और दिल्ली में सात सीटें हैं, सात की सात BJP के पास हैं, लेकिन दो सीटें आईएनडीआई को दी गई हैं। वो आम आदमी पार्टी को दी है या बी Congress को, मुझे नहीं पता कि इतनी डिटेल में उन्होंने क्या दिया है। तो ये सबसे चौंकाने वाला तथ्य है इसका कि इस तरीके से कैसे बढ़ रही है। दूसरा जो महत्वपूर्ण राजनीतिक रूप से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, ममता बनर्जी को 22 सीट्स मिली हुई थी पिछली बार, उस बार उन्होंने 29 दे दी, सात सीटें बढ़ा दी हैं ममता बनर्जी की, टीएमसी की। तो अब इस अब इसके बाद क्या चीजें पता लगती हैं कि ममता बनर्जी इस समय आईएनडीआईए में कौन लोग सबसे ज्यादा एक्टिव हैं, या तो arvind kejriwal हैं, या Congress है, या फिर टीएमसी है। नीतीश कुमार तो घर बैठ गए, अब तो, तो निराश हैं सब इन चीजों से। तीसरा एक बहुत महत्वपूर्ण तथ्य जो इस survey का है, इसका तीसरा सबसे महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इस survey में यह दिखाया गया है कि जो BJP ने महाराष्ट्र में तोड़फोड़ की है, जैसे कि एनसीपी आ गई है इधर, एकनाथ शिंदे आ गए हैं, उसका BJP को कोई फायदा नहीं होने वाला है। 48 सीटें हैं वहां पे टोटल, 24 सीटें BJP को और उनके एलाइज को दी गई हैं और 24 सीटें दे दी गई हैं आईएनडीआई को, जो कि बहुत ज्यादा है। पिछली बार BJP और उनके एलाइज ने 48 में से शायद 42 सीटें जीती थी, बाकी दो, दो तीन एनसीपी के पास थी, एक Congress के पास थी, क्योंकि शिवसेना एक थी और पूरा BJP के साथ थी। इन्होंने साफ तौर पर उस survey में यह कहा है कि जो असली शिवसेना है वो उद्धव ठाकरे की ही शिवसेना है। उद्धव ठाकरे को इसमें बेनिफिट होने जा रहा है, उनके 6 से बढ़कर 11 सांसद हो जाएंगे और जो 12 सांसद शिंदे की तरफ गए थे वो केवल 2 रह जाएंगे, 10 उनके हार जाएंगे। ये समीकरण होना यानी और, और अजीत अजीत पवार के इधर आने से तो कुछ लगता है फर्क ही नहीं पड़ा उनके हिसाब से। तो मैं इन इन दो तीन उदाहरण से ये सब चीजें स्पष्ट कर दूं कि ये चीजें ये दर्शाती हैं। मुझे नहीं पता कि ये survey हो सकता है कि आने वाले समय में सही साबित हो, लेकिन आज की तारीख में महाराष्ट्र का कोई भी आम दर्शक जो हमारे चैनल को देख रहा है या मेरे वीडियो देखता है वो इससे सहमत नहीं है। मेरे वीडियो पे एक पुणे के एक सब्सक्राइबर है मेरे, उन्होंने कमेंट किया था, उन्होंने कहा कि सर एक सीट मिलेगी यहां पर आईएनडीआई को और ये इतनी सीटें दे रहे हैं। मध्य प्रदेश में 5 सीटें Congress को दे दी हैं इन्होंने, जहां अभी Congress के खाता खुलने के कोई चांस फिलहाल नहीं है। अगर कमलनाथ का बेटा बस एक सीट है वो निकाल ले तो अलग बात है। हाँ, दो चीजों में ये डर गए Rajat Sharma, वहां उनकी हिम्मत नहीं हुई, एक तो योगी आदित्यनाथ और एक दूसरा गुजरात।
योगी आदित्यनाथ में हिम्मत नहीं हुई कि वहाँ पे वो दूसरों को बढ़ावा दिखा दे, क्योंकि वो बिल्कुल एकदम लिखा नहीं, वो दीवार पे एकदम लिखा हुआ है कि वहाँ तो BJP डोमिनेट करेगी, वहाँ कोई आ नहीं सकता उनके सामने, क्योंकि वहाँ Congress ज़ीरो है। आम आदमी पार्टी का कोई वजूद नहीं है उत्तर प्रदेश में। तो उन्होंने वहाँ पे बिल्कुल एकदम सीधा लिख दिया है कि 80 में से 70 सीटें BJP को वहाँ पे एनडीए को मिलने जा रही है, बाकी समाजवादी पार्टी वगैरह को। लेकिन वहाँ पे जहाँ इन्होंने खेल करना था, वहाँ इन्होंने खेल किया उत्तर प्रदेश में। इन्होंने ये कहा है कि अगर अमेठी से इस बार राहुल गांधी लड़ते हैं तो वो स्मृति ईरानी को हरा देंगे। उस survey में ये भी दिखाया गया है कि अमेठी में Congress इस बार जीत जाएगी। उनका उनका ये मानना है कि वहाँ के लोग इस बात से बड़ा पछता रहे हैं कि भाई हमने राहुल गांधी को हरा दिया और गांधी परिवार की सीट थी, गांधी परिवार यहाँ से छोड़ गए, राहुल गांधी साउथ में चले गया। पता नहीं, अभी तो ये भी तय नहीं है कि राहुल गांधी चुनाव लड़ पाएँगे या नहीं, ये भी कुछ क्लियर नहीं है अभी तो। लेकिन उनका मानना है कि गांधी परिवार का कोई मेंबर अगर लड़ता है अमेठी से, शायद प्रियंका के बारे में कह रहे हो, तो उन्हें लगता है कि अगर गांधी परिवार का कोई आदमी लड़ेगा तो इस बार अमेठी सीट BJP हार जाएगी। तो ये चीजें ये बताती हैं कि Rajat Sharma क्या हैं, वो क्या नजर आते हैं, उनकी वास्तविकता क्या है। और मैं इस बात में एक और बता दूँ आपको कि मैं इसको Rajat Sharma जी को इसके लिए जिम्मेदार इसलिए ठहरा रहा हूँ इस survey के लिए कि ये सी वोटर का survey नहीं है। कुछ यूट्यूबर्स इसे सी वोटर का survey बता रहे हैं। सी वोटर तो यशवंत देशमुख हैं, उनका, उनकी एजेंसी है, वो तो वो अलग तरह से survey करते हैं, एग्जिट पोल वगैरह किया करते हैं। ये सी एन एक्स करके कोई इस तरह की एजेंसी है। और अब तो जितने भी TV चैनल वाले हैं यहाँ पे दिल्ली में, उन सब लोगों ने अपनी एजेंसीज बना ली हैं, वो खुद ही survey करते रहते हैं पूरे साल, देश की आवाज, देश का मूड, इस तरीके से, क्योंकि इसमें टीआरपी बढ़िया मिलती है। जैसे कि India टुडे आज तक वालों का है एक्सिस माई India, वो उनकी अपनी एजेंसी है, प्रदीप गुप्ता उसके हेड है, तो उन्होंने अपनी एजेंसी बना ली है। तो Rajat Sharma जी के बारे में मैंने जो चीजें आपको बताई है, जो भी इन चीजों को, कड़ियों को जोड़ता हुआ चलेगा अरुण जेटली से एंड टिल arvind kejriwal तक, वो समझ जाएगा कि Rajat Sharma जी का जो होती है ना, जो गिरगिट रंग बदलता है कि जिस पत्ते पे बैठ जाता है उसी रंग का दिखने लगता है, तो Rajat Sharma जी ने किस तरीके से अपना रंग बदला है वो इस चीज से क्लियर हो जाता है। मैंने जो ये पूरी क्रोनोलॉजी आपको समझाई। और अगर मेरा कोई दोस्त है और वो कोई किसी ऐसी पोस्ट पर है तो मैं भी उससे उम्मीद करूँगा कि वो किसी ना किसी तरीके से मुझे सपोर्ट दे, तभी तो दोस्ती का कुछ फायदा है। अब जब तक, जब अरुण जेटली विपक्ष में रहे तो Rajat Sharma ने उनको खूब दिखाया, उनके इंटरव्यू लिए, किसी भी मुद्दे पर बात होती थी तो Rajat Sharma जी के चैनल पर अरुण जेटली को दिखाया जाता, BJP के तमाम नेताओं को उन्होंने सपोर्ट किया।
लेकिन उसके बाद उन्हें लगता है कि 10 साल तक जब यूपीए की सरकार रही, हमने BJP को सपोर्ट किया और जब BJP सत्ता में आई तो बहुत सारी चीजें बदल गई। Narendra Modi और Amit Shah की टीम ने तो बहुत बहुत सारी चीजों को बदल दिया। जो राजीव प्रताप रूडी कभी बहुत पावरफुल आदमी हुआ करते थे, उन्हें तीन साल में हटा दिया Narendra Modi ने। अब की बार उन्हें टिकट भी नहीं मिलेगा। उन्होंने खुद कह दिया राजीव प्रताप रूडी ने कि मैंने, मेरा तो पॉलिटिकल करियर खत्म हो चुका, मेरा सन, मैं संन्यास पे आ चुका हूँ। अपने एक दिल्ली में एक प्रोग्राम में कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में कहा था उन्होंने अभी कुछ महीने पहले, मैं उसमें मौजूद था खुद, तो उन्होंने खुद कह दिया है। कई ऐसे लोग हैं, यशवंत सिन्हा हैं, जयंत सिन्हा हैं, और चलिए मुरली मनोहर जोशी वगैरह, इनको तो मैं इसलिए नहीं मानता क्योंकि ये तो बेचारे मार्गदर्शक मंडल में है। संतोष गंगवार हैं, कई ऐसे पुराने लोग हैं जो कभी BJP में बड़ी पावर रहे हैं, लेकिन Narendra Modi ने अपनी टीम खुद बनाई है। हर चीज को लेकर उन्होंने अपना परसेप्शन क्रिएट किया है। Narendra Modi को सपोर्ट किया था खुलकर जी वालों ने, सुभाष चंद्रा को राज्यसभा भेजा था Narendra Modi ने। क्या पता Rajat Sharma चाहते हो कि मुझे भी राज्यसभा मिल जाए। कभी समाजवादी पार्टी वालों ने दैनिक जागरण के जो मालिक थे उनको राज्यसभा में भेजा था। शोभना भरतिया जो बिरला जी की बेटी हैं वो राज्यसभा की मेंबर रही हैं यूपीए के टाइम में। और इसके अलावा Congress ने तो बिरला साहब को भी कई बार राज्यसभा में भेजा है। तो Media हाउसेज का पॉलिटिकल लोगों के साथ जुड़ाव कोई नई चीज नहीं है, ये पहले से ही है। तो हो सकता है कि मैं ये नहीं कहता हूं कोई पैसे की बात है, पैसे से मेरा मतलब नहीं है, बिजनेस होता है। एक होता है कि साहब आप हमारे लिए कुछ कर रहे हैं, हम आपके लिए कुछ कर रहे हैं, तो इसका आपसे कुछ हम उम्मीद भी करते हैं कि उसके बदले हमें क्या मिले। तो ये मेरा अपना आकलन है कि शायद Rajat Sharma जी को अरुण जेटली जी से जो सहायता की जरूरत थी, जिस तरह की वो चाहते थे कि BJP मुझे सपोर्ट करे, वो नहीं हुई। Narendra Modi ने इनको घास नहीं डाली, Amit Shah इनसे शायद इनके फोन नहीं उठाते हैं। कुछ इस तरह की बातें हैं जो पब्लिक डोमेन में नहीं आती हैं, लेकिन जो Media से जुड़े हुए लोग हैं, इस इंडस्ट्री के जो लोग हैं, वो सब इन चीजों को भली भांति समझते हैं।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।